कोलकता के आज़ी का रस्पताल के लेडी डॉक्टर की मौत के मामने में पहली बार पोस्ट मॉटम रिपोर्ट अब सामने आई है चश्मे को कूटा गया जिसके वज़े से आखों से खूल निकल गया किसी सब भी समाज और मनुशास्ची दराज में जब कोई अपराद होता है तो वहां की पुलिस को अपरादी को पकड़ना चाहिए उस पर मुकदम चला कर उसे सजा देनी चाहिए अगर प्रसाषन ऐसा नहीं करता सरकार ऐसा नहीं करती तो लोगों को आगया कर प्रोटेस्ट कर करवाय की मांग करना चाहिए कुलकटा रेप और मडर केस में R.O.P. तो पकड़ा गया है तो इतना हला और प्रोटेस्ट किस बात के लिए 9 अगस्त को कुलकत्ता के आज मेडिकल कॉलेज में जो रेप और मडर की घटना हुई उसने पश्चिम मंगाल की मम्तसरकार, चाटू का पत्रकार और अपने फायदे की राजनिती करने वाले नेताओं का सच उजागर करके रख दिया है पहले इस पूरे किस की टाइम लाइन देख लेते हैं फिर बागी बाते करेंगे 9 अगस्त को इघटना खटती है और सुबह साथ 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 बचे के बीच में मेडिकल कॉलेज वालों को इसकी सूचना मिल जाती है लड़की की बॉड़ी में नीचे साइड कोई कपड़ नहीं थे आँखों समेच जगे जगे से खुन रिष रहा था ऐसी हालत को देखके कोई भी समझ जायागा कि लड़की के साथ क्या गंदा काम हुआ है मगर कॉलकत्ता की पुलीस तो अभी अभी पुलीस बनी है या उसमें छोटे छोटे बच्चों को भर दिया गया है जिनने समझ में नहीं आया कि हाँ कितनी खराब हरकत हुई है सुबह साथ से साथ साथ के बीच इस भीशन घटना की जानकारी होने के बाद भी मेडिकल कॉलेज सुबह के साथ से ग्यारा के बीच में लड़की के परिवार वालों को सूचना देता और बताता है कि उनकी बीटी की तविए बिगड़ गई है बाद में ये लोग कहते हैं कि उनकी बीटी ने सुसाइट का लिया है यहां पे सवाल ये खड़ा होता है कि क्या मेडिकल कॉलेज के इसी कोई प्लानिंग थी जहां पे उन्हेंने सोचा था कि लड़की के इस मर्डर को सुसाइट बता देते हैं मेडिकल कॉलेज था साफ सूप करके कुछ और करके बता देते हैं और शायद प्लान इस चक्कर में फेल हुआ होगा, कि लड़की के जिसम में बहुत सारे गहाँते, उसकी आखे भी फूट चुपी थी, ऐसी परिस्टी में किसी साधारन राज की पुलिस क्या करेगी, मामला दर्च करेगी, भले रेप का मामला बिना पोस्त मॉडम के जाज के मामला दर्च करेगी, पर कलकत्ता की पुलिस थोड़ी अनुकी है, उन्होंने कोई अफायार दर्जी नहीं करी, देर रात जब परिजनों ने थोड़ा दबाव दिया, तब जाकर इन्होंने एक साधारन सी अफायार दर्च करी, जिसमें पहले मर्डर का भी जिक्र नहीं कि मामले ने जब सोचल मीडिया पर तूल पकड़ा, तो वहां की ममता सरकार की भी आँके खुली और उन्होंने प्रिंसिपल को तत्कार हटा दिया, मगर राजनिती का वसूल है कि अगर आप अपने आदमे को कहीं से हटा होगे, तो उसे दूसरे के सेट करना होगा, तो ममता और प्रिंसिपल को वहां से हटा कर दूसरे किसी कॉलेज में प्रिंसिपल ने उत कर दिया, इस बात पर सुप्रीम कोट ने भी सवाल खड़े किये थे, पर प्रिंसिपल सहाब के संबद टीमसी और ममता के साथ अच्छे बताय जाते हैं, तो उन्हें सेट करना तो टीमसी व वाले अपने मानपता का और राजनीती के नियमों का पाला ही कर रहे थे, वो तो सोचल मीडिय कारण बात लीक हो गई, और टीमसी वाले घेरे में आ गए, लड़की घर वाले कलकत्ता पुलिस की कारवाई से बिलकुर खुश नहीं थे, थोड़ा हल्ला हुआ, मामला हाई को पहुचा और हाई कोट ने इस पूरे केस को ही उठाके, सीबी आई को ट्रांसफर कर दिया, और यहीं से दूसरी कहानी चुट होती है, किसी राज के लॉयन ओर्डर को मेंडेन करना, वहां की पुलिस की जिम्मेदारी होती है, और यह पुलिस राज सरकार के अधीनी काम करत है, और पुलिस सरकार की इन नाजायस मांगों को क्यो कूरा करती है, क्योंकि इसी सरकार के पास पुलिस विभाग के प्रमोशन और तबादले की पूरी शक्तियां होती है। राजी सरकार चाहे तो किसी भी केस के साथ छेड़ चार कर सकती है मगर कब तक? जब तक वहां कमबक CBI न खुझ जाए जिसके खुट के कई केस आज तक अंसुल जी रह गए है 13 अगस्त को जब हाई कोट द्वारा इस केस को CBI को टांसफर कर दिया गया उसी दिन आज गर मेडिकल कॉलेज वालों को याद आया कि पिछले साल दिवाली में रेनोवेशन का काम नहीं हुआ था तो चलो अभी करा लेते हैं और कॉलेज वालों ने सोचा होगा कि भाई अब कॉलेज का नाम इतना प्रचलित हो रहा है तो दूर दूर से लोग आएंगे देखेंगे तो साफ सफाई कर लेते हों खास कर उस जगे की जहां पर यह घटना घटी थी हास्पिटल पिसाशन और कलकता पुलीस इत्ती मासूम थी कि इन्हें किसी ने बताया ही नहीं और नहीं इन्होंने गूगल किया कि वहाँ पर चीजों को रेनोवेट करना एविडेंस के साथ सीधा सीधा छेड़ चाड़ है मगर लगता है कि T.A.M.C के निद्धा रेनोवेशन के काम से खुश नहीं थे इसलिए अपने गुंडों को भिजवा कर उन्होंने हॉस्पिटल के अंदर से और एविडेंस के साथ तहसनेस कर दी और उन्हें अराम से बहार निकाल लिया जर्मनी में वैटकर एंटी हिंदू एंटी मोधी कंटेंट बनाने वाला जर्मन शैफट पूछ रहा था कि किसी को नहीं मालूम कि ये गुंडे किस पारिटी के थे भाई हमको मालूम है ये टी-एमसी के ही थे अब आप सोच रहे होंगे कि इन सब के पिछ पुलिस क्या कर रही थी तो भाई पुलिस तो बीजी थी सोशल मीडिया पे उन लोगों को नोटिस भीजने में जो इस केस को लेकर बात कर रहे थे और सवाल खड़े कर रहे थे पुलिस भी मजबूर रही होगी कि भाई दूसरी पारिटी के लोग होते तो उन्हें गिरफतार भी कर लेती अब ये टी-एमसी के यूवान एता थे अगर इन्हें कुछ करती इनके उपर कुछ कारवाई होती तो पता नहीं मम्तब अनरजी इनका क्या हल करती और इसमें भी खास बाती है कि इनके जो पुलिस कमिशनर विनीद गोयल 11 साल पहले उन्होंने एक केस को ऐसा बिगाड़ा था कि रेप और मडर के 9 आरूपी इनके कारण बज़ गए थे हाई कोट के अंदर जब ये केस सीबियाई को ट्रांसफर किया जा रहा था तब इस बात की चर्ज़ भी वहाँ पे हुई थी ऐसा लगता है कालकता पुलिस को कोई मालूम ही नहीं था कि उनका काम क्या है ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ सुप्रीम कोट ने कहा है कि जब 7000 प्रोटेस्टर हास्पिटल के अंदर गुस रहे थे तो आप खड़े हो के क्या देख रहे थे अगर आपको लगता है कि कलकता की पुलिसी नदान है तो ऐसा नहीं है वहाँ की मुख्यमंतरी मम्ताब एनरजी भी बड़ी नदान है जब कलकता में इस पूरे केस को लेके प्रोटेस्ट चल रहा था तो वहाँ पर ममतब एनरजी खुद प्रोटेस्ट में जाके स्वामिल हो गई अब ये प्रोटेस्ट किसके खिलाफ होता है थोड़ा ध्यान से सुनियेगा जब लोग किसी केस की कारवाई से संतुष नहीं होते तो वहाँ की राज सरकार और मुख्यमत्रिक खिलाफ प्रोटेस्ट होता है कलकत्ता में भी यही हो रहा था अब ममतब एनरजी खुद वहाँ पे चली गई नहीं इस बार हुनने ट्विटर पर कुछ लिखा और सम्विधान को खत्रे में बताया जैसा कि वहर बार करते हैं दुरू राठी रविश कुमार जैसे वामपंद्थी क्रियेटर्स ने भी इसके पर कोई वीडियो नहीं मनाया हाला कि ये पहली बर नहीं था इसके पहले संदिश खली में जब टीमसी नेता साजां शेक ने कई महिलाओं के साथ रेप किया था उन्हें शोशन करते हुए उनके घरवालों को मौत के घाट उता दिया था तब भी इन लोगों ने कुछ नहीं बोला था क्योंकि इन्हें भाजपा के विरोध में बोलने के पैसे मिलते हैं सच दिखाने के नहीं राहुल गांधी प्रियंका गांधी आहां वादमी पार्टी की सौती मालेवाल और अन्यनेता जब यूपी में कुछ होता है बाग की जगाओं पर कुछ होता है तो वहां जाकर बैड़ जाता है ट्विट डालना शुरू कर देते हैं मगर अभी इने क्या हो गया सब चुप हैं हो सकता है इनका नेट पर खतम हो गया हो या कलकत्ता जाने के लिए इनके पास पैसे ही ना हो लड़की हूं लड़ सकती हूं का नारा देने वाली प्रियंका गांधी को क्या कलकत्ता की लड़किया लड़किया नहीं लगती या कि यह समझती हैं कि कलकता भारत का हिस्सा ही नहीं है जिस पे बात करना ज़रूरी है असल में मुद्ध यह है कि वेश बंगाल के अंदर 42 लोकसभा सीट्स हैं अगर ममतब एनरजी का ज़्यादा विरोध होता है तो 42 सीट्स में से बीजेपी अपने पक्ष में बहुत साई सीट्स ले लेगी और इससे सारी विपक्षी पार्टियों को नुकसान होगा और बीजेपी मजबूत हो जाएगी जो प्लानिंग के साथ बीजेपी अलरडी हो रही है कोई भी विपक्षी दल ऐसा नहीं चाहता इसलिए चाटू कर पत्रकारों को पैसा भेज दिया गया है और वामपंति क्रेटर्स को भी खर्चा पानी देकर उनका मुँँ शान्थ कर दिया गया है या उन्हें ममतब एनरजी की छवी को साफ करने में लगा दिया गया है अगर सीधी बात कहूं तो ये लोग ऐसे चूले पर अपनी रोटी से कर रहे हैं जिसके अंदर बंगाल की साधारान जन्ता और वहां की महिलाएं जल रही है प्रोटेस आप लोग देखते हैं उनका भी एक गहरा सच होता है हाल में जो खटना घटी उसके खिलाब डॉक्टर नो भी प्रोटेस किया था तो मैं जहां रहता हूँ वहां पे भी हुआ था जिसमें डॉक्टर और नर्स थी ऐसी एक नर्स से मेरी जब बात हुई तो उन्हें इस केस के बारे में पूरी जानकारी नहीं थी उन्हें सिर्फ इतना पता था कि मंगाल में एक लड़की के साथ जो की मेडिकल फील्ड से है रेप हुआ है इसके अलावा उन्हें कोई भी चीज की जानकारी नहीं थी खासकर महिलाओं की सुरक्षा के विश्य में और जब मैं सुनता हूं कि छोटी छोटी बच्ची के साथ ऐसी गंदी हरकते हो रही है तो सहीं में ये बहुत चिंतजनक विश्य लगता है ऐसी क्या चीज समाज के अंदर चल रही है छोटे बच्चे ऐसा क्या देख रहे हैं कि जल्दी बड़े हो जा रहे हैं छोटी छोटी बच्ची आ बड़ो जैसी हरकत करना शुरू कर दे रही हैं और ये जो पापी दुसकर्मी रहते हैं दरिंदे रहते हैं इनको शह कहां से मिल रही है जिस राष्ट को सोने की चड़िया कहा जाता था वहां पर ऐसी घटनाए हो और सोचें की सब कुछ ठीक रहेगा बॉलिवुड में गंदी फिल्में आइटम नंबर एक्सपोजिंग क्लोथ और सेक्स के बारे में खुले आए तो और पर इसनी चर्चा करने से गंदी ही फैलेगी और लोग का माइंड जो छोटे बच्चों का दिमाग जो बड़े हो र परीके से रेप के उपर मिलने वाली सजाओं को हम बढ़ा सकते हैं उसका डर ऐसे गंदे दरिंदों के अंदर डाल सकते हैं क्योंकि जब तक इन्हें सजा का बहर नहीं होगा तब तक लोग नहीं सुदरेंगे ऐसे मामलों में किसी भी राज का काम इतना ही है कि वो अपनी किस्के पास ताकत है वो उसे बचाने में लग जाता है क्योंकि कही न कहीं करप्षन और ये खराप चीजए हमारे सब के जहन के अंदर हैं तो हम एक दूसरे को बचाने में लगे रहते हैं वहाँ पे ना मॉरिलिटी काम आती है और नहीं दूसरी चीज़ें क्योंकि हमारे अंदर वो चीज़े डाली नहीं गई हम सब मौरली रूप से सब की सब करप्त हैं यह कीज बड़ा महत्पून है और यह सिखाता है कि कैसे राजनेतिक पार्टियां अपने फायदे के मुद्देव को उठाती हैं और बाकी चीज़ों से उन्हें कोई लेना देना नहीं होता भ और ज़रा देख यह इन वांपणतिक क्रियेटर्स की आउकात को कि यह भी चुप की चुप बैठे हैं सच से इन्हें कोई लेना देना नहीं है खेर आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही आशा करता हूं कि इस वीडियो से आपको कोई जानकारी मिली होगी अपना मूलवान स में देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में